WazirX hack को अराउंड बीस दिन हो गए, मतलब सत्रह को हुआ था हैक एंड आज आप देखो पाँच तारीख है, पाँच भी ऑलमोस्ट खत्म हो गया एंड अभी भी एक्सचेंज ये डिसाइड नहीं कर पा रहा है कि वो फंड्स कैसे रिकवर करेगा। यूज़र्स बड़ी दिक्कत में, टेंशन में, कमेंट सेक्शन में आप लोग लिख रहे हैं, कुछ तो इवन कॉल करके पूछ रहे हैं कि भाई आगे यहाँ पे क्या होगा, मतलब इस मैटर में। एंड हम हर पॉसिबिलिटी पर बात कर रहे हैं। इस बीच एक सॉल्यूशन वैसे जो नज़र आ रहा है वो है Binance की तरफ से। मतलब अगर Binance की इस मैटर में एंट्री होती है, अगर Binance WazirX की यहाँ पे हेल्प करता है तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। Binance दुनिया का सबसे बड़ा Crypto Exchange है, हम जानते हैं। एज पर एक्सपर्ट्स जितने फंड्स का ये हैक हुआ है ना, उतने फंड्स अरेंज करना Binance के लिए मतलब कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। प्लस Binance जितना पैसा WazirX यूजर्स को देगा, जितना फंड्स वापस इनको देगा, उतना पैसा वो कमा भी सकता है आसानी से। एंड इससे उसकी इंडिया में एंट्री भी हो जाएगी दोबारा से। सो Binance एक ऑप्शन यहाँ पे है जो इस वक्त WazirX यूजर्स की हेल्प कर सकता है। ऑल्सो WazirX भी लगता है ना कि Binance से बातचीत कर रहा है, इनका पहले से ही केस चल रहा है, we know, मतलब जो इनका पहले मैटर था, इसीलिए वो खुल के इस पर बात नहीं कर रहे। मैंने भी जब रीच आउट किया WazirX को तो मतलब इनका यही कहना था कि हम Binance पे बात नहीं कर सकते। सो रास्ता तो वहीं से निकलता हुआ दिख रहा है एंड शायद I think मतलब उसी रूट पर WazirX भी यहाँ पे चल रहा है। कॉज मतलब खुद से तो ये कुछ नहीं कर पा रहे, अपना पोल इन्होंने वापस ले लिया, वो बेवकूफ़ी भरा पोल था, उसमें कुछ था ही नहीं, उससे कुछ हासिल होना नहीं था इनको। सो आज आपसे इसी पर बात करनी है कि क्या Binance WazirX को इस मुश्किल से निकाल सकता है, कितनी पॉसिबिलिटी है इसकी, इसके लिए WazirX को क्या करना होगा, क्या Binance रेडी होगा, कॉज सीजी तो भी जेल में, इवन दो अभी वो Binance का Part भी नहीं है, बट उसका स्टैंड यहाँ पे मैटर करेगा। फिर Binance क्यों हेल्प करेगा भाई WazirX की, क्या फ़ायदा Binance को होगा, ये डिस्कस करेंगे एंड मतलब इस पर पूरी इन डिटेल बात करेंगे बिटर्निंग फाउंडर काशिफ रजा से। काशिफ भाई का अपना भी यूट्यूब चैनल है बिटर्निंग, वो वहाँ पे भी crypto से रिलेटेड जो है वो कॉन्सेप्ट्स को आसान बना के आसान भाषा में आपको समझाते हैं, वहाँ भी आप उनको फॉलो कर सकते हो, हमारे भी रेगुलर गेस्ट रहते हैं। सो काशिफ भाई कैसे हैं आप?
Thank you very much. मैं थोड़ा ट्रैवल कर रहा था इसलिए मैं अपडेट नहीं दे पा रहा था कुछ आपको सही टाइम पे। बाकी I am back, so let's do it.
Exactly Kashif भाई, स्विच के व्यूअर्स ने भी आपको काफ़ी मिस किया, कमेंट सेक्शन में मतलब आपके बारे में पूछ रहे थे, मतलब जो नॉलेज आपसे मिलती है उसको अप्रिशिएट भी करते हैं।
मेरे पास कोई ख़ास नॉलेज है नहीं, नॉलेज तो सबकी पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है, तो ऐसा नहीं है कि कुछ मेरे पास कोई ख़ास नॉलेज है। मैं वही बोलता हूँ जो पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है, बस थोड़ा सा शब्दों का जो चयन है वो इस तरीके से करता हूँ कि अ, लोगों को समझ में आ जाए, बस यही ऑब्जेक्टिव है।
फाइन काशिफ भाई, WazirX पे आपसे बात करनी है बेसिकली कि कैसे यूजर्स के पैसे वापस मिल सकते हैं, क्या ऑप्शंस यहाँ पे भी आ रहे हैं, Binance कैसे हेल्प करेगा। लेकिन उससे पहले आज जो मार्केट में वो उसे देख लेते हैं। पहले मार्केट क्रैश हो गई, वो भी बड़ा टेंशन बढ़ाने वाला मतलब सीन है लोगों के लिए। बिटकॉइन पचास हज़ार डॉलर से का जो मार्क था वो ब्रेक कर दिया, क्या और डंप हमें देखने को मिलेगा यहाँ पे, मतलब ये आप थोड़ा समझाएं। फिर wazirx hack पर भी मतलब इन डिटेल बात होगी।
बिल्कुल जा सकती है, दोनों चीज़ें इंटरलिंक्ड हैं। स्टॉक मार्केट भी अगर और नीचे जाती है तो crypto भी नीचे जा सकता है। crypto में फिर crypto को ना दो भागों से देखिए, crypto में दो भाग होते हैं। crypto में एक होता है बिटकॉइन और एक होता है crypto alt coins. Alt coins और बिटकॉइन जैसे मूव करेगा ऑल्ट कॉइन्स उस हिसाब से बिहेव करेंगे। अभी बिटकॉइन के अंदर भी काफी करेक्शन देखने को मिली है तो ऑल्ट कॉइन्स उस हिसाब से बिहेव कर रहे हैं। लेकिन जब रिकवरी होगी तो बिटकॉइन की बहुत तेजी से होगी, लेकिन हो सकता है ऑल्ट कॉइन्स की तेजी से ना हो। तो इन चीजों को बहुत ध्यान में रखिएगा कि लोग इतने तो अवेयर होते ही जा रहे हैं कि अब उनको लगता है कि बिटकॉइन के अंदर रिकवरी फिर भी तेजी से हो जाती है, कई ऑल्ट कॉइन्स के अंदर रिकवरी नहीं हो पाती है। तो अभी तो आप ये लेके चलो कि मार्केट और ओवर रिएक्ट भी कर सकती है अपनी, मतलब जैसे कहते हैं ना कि जो उसको इतना रिएक्ट नहीं करना चाहिए उस हिसाब से भी और ज़्यादा कर सकती है, यहाँ से और नए नीचे लेवल पे जा सकती है। फिफ्टी थाउजेंड का भी उसने लेवल आज ब्रेक किया बिटकॉइन ने, अब फिफ्टी थाउजेंड जब कर ही दिया है, साइकोलॉजिकल एक बैरियर भी होता है, तो वो फोर्टी सेवन भी जा सकता है, फोर्टी सिक्स भी जा सकता है, जाने को कुछ भी जा सकता है। अब अब सपोज करो अमेरिका अगर इमरजेंसी मीटिंग कर ले, जिसके चांसेस हैं, अगर वो इमरजेंसी मीटिंग करके वो बोल दे कि हम रेट कट कर रहे हैं, अब रेट कट सपोज वो कर दें हंड्रेड बेसिस पॉइंट का अनाउंसमेंट कर दें या सेवेंटी फाइव बेसिस पॉइंट के अनाउंसमेंट कर दें, तो इसमें क्या होता है कि मार्केट एक्सपेक्ट कर रही होती है सपोज ट्वेंटी फाइव बेसिस point और एकदम अनाउंसमेंट हो जाए पिछहत्तर की, तो फिर क्या होगा? तो अब ये डिपेंड करता है अमेरिका इस सिचुएशन को कैसे देखता है। देखिए आज के डेट में मार्केट सारी इंटरलिंक्ड है और हमने एक पॉइंट तो डिस्कस किया ही नहीं इस पूरे सिनेरियो में कि क्या गल्फ के अंदर क्या सिचुएशन देख रहे हो आप। इस समय गल्फ के अंदर एक वॉर लाइक सिचुएशन बनी हुई, सप्लाई चेन्स डिसरप्ट हो सकती हैं। गोल्ड आपका ऑयल से लेके जो आपके जहाज हैं पानी के, वो यमन के पास से गुजरते हैं, रेड सी से गुजरते हैं। पूरी दुनिया में अगर दो तीन शक्तिशाली देश आपस में भिड़ने जा रहे हैं, जो कि जिसके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो क्या ये सप्लाई चेन को डिसरप्ट नहीं करेगी? तो सप्लाई चेन डिसरप्ट होने से भी इन्फ्लेशन बढ़ सकती है। तो आने वाली स्थिति कोई बहुत अच्छी नहीं दिख रही है, और जब कोई चीज़ अच्छी नहीं दिख रही है तो फिर वो वहाँ कोई किसी भी तरीके का फंडामेंटल या टेक्निकल चार्ट कोई काम नहीं करता है। मार्केट इस समय इमोशनल सेंटिमेंटल जोन में जा चुकी है, जहां कोई टेक्निकल एनालिसिस, कोई फंडामेंटल एनालिसिस काम नहीं करती है, सिर्फ हम इमोशनली रिएक्ट करते हैं। इमोशनली रिएक्ट मैंने जैसे बताया कि अगर आपको जॉब से इनसिक्योरिटी होगी तो आप कुछ इमोशनली डिसाइड करोगे, इमोशंस आपके ज़्यादा भारी हो जाएंगे आपके ऊपर उस समय।
ओके, यहाँ से और नीचे की मार्केट जा सकती है। अब बात WazirX पे। सो काशिफ भाई ऑलमोस्ट बीस दिन हो गए यार, हम और आप देख रहे हैं यूजर्स के फंड्स का कुछ नहीं पता लग रहा है यहाँ पे, क्या लेटेस्ट अपडेट आ रहे हैं ये बताएं, फिर आगे बढ़ते हैं।
कंटिन्यूसली निश्चल शेट्टी टाइम मांग रहा है, और वो टाइम इसलिए मांग रहा है क्योंकि एक सिंपल सी बात है, देखिए 2000 करोड़ या 235 मिलियन यूएस डॉलर का हैक है।
और एक ही तरीका है, या तो पैसा रिकवर कर लें, या किसी को कंपनी भेज दें, या इक्विटी भेज दें। पैसा तो रिकवर अभी कोई अपडेट है नहीं उस पर। अब बचता है कंपनी को सपोज पूरा कोई बेच दे, खरीदेगा कौन? उनका ऑलरेडी Binance के साथ इशू चल रहा है। Binance के साथ अगर इशू सॉल्व हो जाता है तो बहुत चांसेस है कि Binance टेक ओवर कर ले पूरी तरीके से, या पार्शल कर ले, और उसमें कंडीशन ये लगा दे कि भाई ठीक है आप लोग साइड हो जाओ, हम लोग इसको संभालेंगे, और let us clear, you know, let us compensate the users. तो अब इसमें कोई और एक्सचेंज अगर हाथ डालती है तो डालने को डाल सकती है, क्रैकन, कॉइनबेस, कोई भी अगर डालती है तो, लेकिन वो क्लियरेंस तो चाहिए ना कि Binance से पहले क्लैरिटी हो जाए। मेरी पता नहीं है, गट फीलिंग है, मैंने इस बारे में ट्वीट भी किया था कि कोशिश तो पूरी वो कर ही रहे होंगे रिकवरी की, लेकिन फिर वही वाली बात है कि अगर नॉर्थ कोरिया के हैकर्स हुए तो बहुत मुश्किल है। तो इसलिए चांसेस ये लग रहे हैं कि ये सीजी की हो सकता है वेट करें और या गवर्नमेंट इंटरफेयर करे। गवर्नमेंट भी इंटरफेयर नहीं कर रही अभी, गवर्नमेंट की एजेंसीज को इन्फॉर्मेशन सारी है तो उन्होंने गवर्नमेंट को भी अपडेट कर दिया होगा क्योंकि केस बहुत बड़ा है। तो गवर्नमेंट ने अभी तक कोई प्रेस रिलीज या कुछ ऐसा कुछ किया नहीं है। तो इसमें यही है कि अगर Binance ही, मुझे ऐसी लगता है कि Binance ही सॉल्व कर सकता है, और Binance की करंट मैनेजमेंट सीजी के बगैर कुछ नहीं कर सकती। सो लेट्स होप कि क्या होता है। बट या it's a tough time, market down है, ऊपर से WazirX का हैक, जिसको सपोज WazirX के अंदर जिसके पैसे स्टक होंगे वो तो बेच भी नहीं पा रहा, crypto भी ट्रेड नहीं कर पा रहा है। कई लोगों का राइट, अभी जिससे लोगों का राइट होता है कि किसी का हो सकता है किसी को सिर्फ दस परसेंट लॉस लेने का एपेटाइट हो, अब वो बेचारा ले ही नहीं पा रहा है, उस उसका एक कंट्रोल ही नहीं है इस सिचुएशन पे। बहुत ही भयानक स्थिति है, बहुत ही दुखदाई स्थिति है इस वक्त।
फाइन काशिफ भाई, सीजी कैसे हेल्प कर सकता है इसमें?
सीजी सीजी Binance से रिजाइन कर चुका है वो। सीजी सिर्फ उस सीजी के बाद इक्विटी होगी, अ, क्योंकि लीगली लीगली अपने आप को स्ट्रॉन्ग करने के लिए उसने रिजाइन किया था, स्टेप डाउन किया था कि उसके बाद कोई पोजीशन होल्ड नहीं करता सीजी Binance में। लेकिन यार at the end of the day he is a founder, तो मेरे हिसाब से जो भी राय लेनी होगी करंट टीम को वो लेगी तो एक बार उससे, वो कहेगा कि हाँ कर लो तो कर लेंगे लोग।
गॉट it Kashif भाई, मैंने भी जितनी बात WazirX से की है ना, मतलब हैक के बाद, तो वो Binance पे ना कोई भी सवाल नहीं लेना चाह रहे, Binance पर बात ही नहीं करने को रेडी है।
नहीं ले, कैसे ले लेंगे?
उन्होंने क्लियरली मनी कंट्रोल को एक इंटरव्यू दिया है, उसमें बोला है कि हम ऐसे कैसे किसी का नाम लेते हैं, हमारी किसी से डिस्कशन चल रही है कि ये कोई भी हो सकता है वो, तो वो सिचुएशन पूरी खराब हो जाएगी।
ओके, सो यूजर्स ऐसे में क्या करें कशिश भाई? सिचुएशन मतलब ये आ गई कमेंट सेक्शन में, ये यूजर्स लिख रहे हैं कि यार ये इसमें WazirX ना खुद इन्वॉल्व है इस हैक में, मतलब ऐसे एलिगेशंस यूजर्स लगा रहे हैं, इतना फ्रस्ट्रेशन हो गई है सबको।
तो गवर्नमेंट को इंटरवीन करना चाहिए अगर लोगों को ऐसा डाउट लग रहा है तो। लोगों लोगों को देखिए, केस तो ऑलरेडी एफ आई वगैरह के पास जा ही चुका है, कंज्यूमर की तरफ से कोई अ, अभी तक नहीं गया है। कंज्यूमर की तरफ से कोई ऐसी रिक्वेस्ट या पीआईएल या या कुछ ऐसी चीज़ नहीं गई है, तो या गई है तो मेरी नॉलेज में नहीं है ऑनेस्टली, ठीक है। बट एक आध एप्लीकेशन से कुछ होगा भी नहीं, मतलब अगर यूजर्स को लगता है तो उनका राइट तो है ही, बट क्योंकि यहाँ पे निश्चल कंटिन्यूसली ट्वीट कर रहा है कि give us some more time, ऊपर से ये डंप आ गया, तो इसलिए चीज़ें और ज़्यादा बुरी लग रही हैं और ये इतना आसान है नहीं। उसने जो सोल्यूशन दिया वो सोल्यूशन लोगों को एक्सेप्टेबल नहीं था।
एग्जैक्टली, मतलब उनका सॉल्यूशन तो कोई सॉल्यूशन था ही नहीं, मतलब वो तो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था ना, और और ऐसे पोल का मतलब फ़ायदा क्या जिससे यूजर्स का और ज़्यादा नुकसान हो एंड फिर वो मतलब उस पर ना बैक ट्रैक आपको करना पड़ जाए, मतलब यूजर्स को एक्सेप्ट ही नहीं था वो।
कैसे हो जाएगा एक्सेप्टेबल यार, जिस जिसका हैक नहीं हुआ है वो उसके पैसे से आप जिसका हैक हुआ है उसको कर रहे हो, तो उसको नाराज कर रहे हो, उसको खुश कर रहे हो, और फिर आप अपनी जिम्मेदारी से ऐसे फारिग हो जाओगे ये करके, तो इसलिए बैकलैश तो आना ही था।
कशिश भाई, अब, अब जब ये पोल भी इन्होंने वापस ले लिया तो अब क्या करेंगे ये, मतलब फिर से वहीं आगे जहाँ से शुरू किया था इन लोगों ने, मतलब अब ऐसी सिचुएशन में मतलब आप क्या करेंगे अगर आपको रख दें, मतलब तो क्या करना चाहिए इनको?
मैं WazirX की जगह होता तो सबसे पहले आईएनआर तो मैं लोगों का देने शुरू कर देता। आईएनआर को रोक के क्या फायदा है, आईएनआर तो हैक नहीं हुआ। आईएनआर को मैं ओपन करता सबसे पहले। आईएनआर का इससे क्या लेना देना, जिनका आईएनआर बैलेंस पड़ा है, आज किसी को अगर पैसे की जरूरत है उसका राइट है यार, उसको पैसा उसको तो निकलने दो। मानता हूं कि एक्सचेंज को आपने दो चार दिन के लिए इसलिए लॉक किया हुआ होगा कि फॉरेंसिक जांच हो रही होगी, तो फॉरेंसिक जांच में एक to be on a safer side आप लॉक कर सकते हो, लेकिन अब इतना लंबा आप लॉक नहीं कर सकते एक्सचेंज को, खासकर से जो जिनके फंड्स उस पर पड़े हैं। अब जिनका crypto पड़ा है, राइट, तो आप उनके साथ भी गलत कर रहे हो। कहीं ना कहीं आपको एक वे आउट करना चाहिए कि जिनका crypto पड़ा है उनको पार्शियल उनको Withdrawal या आईएनआर में वो कन्वर्ट कर पाए, ये आपको अलाउ करना चाहिए, ठीक है। सो, अब बेसिकली उनका क्या टेक होगा, उनका टेक ये होगा कि अगर कोई बंदा आईएनआर में करना करेगा तो ऑर्डर बुक ही नहीं है कोई, बायर और सेलर अभी है नहीं वहां, तो वो कन्वर्ट किस में करेगा, उनका ये कहना होगा, राइट। तो मेरा ये मानना है कि आप एक आप एक लॉक कर लो डेट, ठीक है, आप जिस जिस दिन हैक हुआ था उस दिन का आप लॉक कर लो, प्राइस ले लो, और अठारह तारीख को हुआ ना, अठारह तारीख का या सत्रह तारीख का आप ले लो प्राइसिंग और उस प्राइस पे कन्वर्ट करके लोगों को दे दो आईएनआर, सो that के जिसकी जो जरूरत है, जिसको नहीं रखना है, जिसको निकलना है वो निकल लेगा, जिसको रुकना होगा वो रुक जाएगा। सो, ये सब ओपन आइडियाज है। मैं WazirX का कोई फाउंडर नहीं हूँ, बट ये सब उनको अभी मेन प्रायोरिटी आईएनआर तो वापस कर ही देना चाहिए, खोलना चाहिए जो आईएनआर बैलेंस है। crypto का, क्योंकि वो उनका ये कहना है कि ऑर्डर बुक नहीं है, बाइंग सेल और उस पर हम वो कुछ विचार कर रहे हैं, सोच विचार कर रहे हैं, तो probably that might be taking time, but still I think कि जिनका crypto है एटलीस्ट उनके लिए तो उनको कर देना चाहिए।
काशिफ भाई एक बात और आती है ना कि इन लोगों ने WazirX ने ट्रेडिंग तीन दिन बाद बंद करी है, मतलब हैक पहले हुआ, तीन दिन तक आप ट्रेडिंग चला रहे हो। ऐसे में एलिगेशंस लग रहे हैं यहाँ पे कि ट्रेडिंग इसलिए इन्होंने ऑन रखी कि एक्सचेंज पे इंसाइडर्स जो है ना वो अपना crypto बेच के आईएनआर में कन्वर्ट कर लें।
जांच का विषय है, अगर ट्रेडिंग अलाउ तो नहीं करनी चाहिए थी, जब हैक हो गया तो उसे टाइम सब फ्रीज कर देना चाहिए था। ट्रेडिंग तीन तक क्यों अलाउ करी, ये तो सवाल तो बनता ही है और ये जांच का विषय भी है, और जांच में ये चीज़ देखनी भी चाहिए कि क्यों अलाउ करी। और उस टाइम पे कुछ बता रहे हैं कि आईएनआर भी डिपॉजिट हुए हैं, तो ये भी एक जांच का विषय है कि क्यों आपने आईएनआर डिपॉजिट लिए। अब बेचारे वो लोग फंस गए जिन्होंने डिपॉजिट किया उन, उन दिनों में। आइडियली तो करना नहीं चाहिए था, लेकिन लोगों ने इसलिए करा कि ये देख के कि पैंतालीस लाख का बिटकॉइन मिल रहा है, तो बोला चलो यार इस अपॉर्चुनिटी का का फायदा उठाते हैं, पैसे जमा करते हैं और सस्ते में बिटकॉइन मिलेगा, महंगी जगह बेच देंगे।
काशिफ भाई WazirX हर सवाल का आंसर यहाँ पे नहीं कर रहा है, निश्चल पिक एंड चूज कर रहे हैं आंसर को, मतलब ऐसा लोग कह रहे हैं। सो क्या वजह लग रही है यहाँ पे, मतलब ऑप्शंस क्या है इनके पास, ये मैटर और कितना लंबा चलेगा?
देखिए, जहाँ तक मुझे निश्चल शेट्टी का एक आइडिया है, एक एज ए एंटरप्रेन्योर, एक ना एंटरप्रेन्योर ऐसे होते हैं जो भाग खड़े होते हैं। निश्चल शेट्टी का मेरे को ये ऐसा लगता है कि वो कोशिश तो कर रहा होगा, जैसे वो उन फाउंडर में से तो नहीं लग रहा कि उसकी हिस्ट्री है, उसकी चार पांच उसने कुछ प्रोडक्ट बनाए भी हैं, प्रूफ ऑफ वर्क है उसके पीछे। तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरी गट फीलिंग है कि Binance ही बचा सकता है, Binance ही बचा सकता है। Binance की आ, से की मैनेजमेंट से बात चल रही होगी। सीजी अगर अभी तक बाहर होता तो अभी तक ये सॉल्व भी हो चुका होता, ऐसी मेरी फीलिंग है।
मैं एक ट्वीट देख रहा था, ओल्ड ट्वीट है सीजी का, मतलब लोग उसे याद कर रहे हैं, उसे रेफर कर रहे हैं आजकल, जिसमें सीजी कह रहा था ना कि WazirX यूजर्स को अपने फंड्स ना सारे Binance पे ट्रांसफर कर देने चाहिए।
उसका ये पर्पस था उस टाइम कहने का कि जब ये इशू इन दोनों के बीच में बहुत लड़ाई चल रही थी, वर्बल ट्विटर पे लड़ाई चल रही थी निश्चल की और सीजी की, तो एक तरीके से सीजी ने वो ट्वीट करा था उन दिनों में। उसका इस बात से कोई रिलेशन नहीं था कि कल को वॉलेट्स हैक हो जाएंगे।
उसको लोग गलत तरीके से कनेक्ट कर रहे हैं, वो उसका इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। सीजी ने यही कहा था कि WazirX के साथ इशू चल रहा है, आप ये अगर यहाँ अभी हमारा लीगल चल रहा है, ये सब चल रहा है, बेटर यही है कि आप अपने फंड्स उठा के Binance पे डाल दो। तो लोगों ने लोगों ने इस पे निश्चल पे ही विश्वास जताया और तैंतीस परसेंट मार्केट शेयर था निश्चल का। तो अब मेरा ये मानना है कि करंट स्थिति में तो Binance ही हेल्प कर सकता है।
Binance कैसे हेल्प करेगा काशिफ भाई? मतलब अपने फंड्स इसमें कैसे लगाएगा, फिर उसको रिकवर कैसे करेगा?
ट्रेडिंग ओपन कर देगा और जो भी लॉस हुआ उस, उसको रिस्टोर कर देगा। दो सौ दो सौ पैंतीस मिलियन अकाउंट्स में दो सौ पैंतीस million worth of digital assets डाल देगा।
ओके, यूजर्स ये भी सवाल करेंगे कि भाई Binance के पास इतना पैसा होगा कि WazirX को वो हेल्प करे?
सत्तर अस्सी मिलियन यूएस डॉलर की कमाई है उसकी डेली, मतलब उसके लिए तीन दिन का रेवेन्यू है बस ये। <laughs> इतनी बड़ी कंपनी है। कहते ना कहते ना कि जैसे आप जैसे वॉल वॉलमार्ट वगैरह में जो पहला वॉलमार्ट वगैरह में जो पहला पत, कोई बता रहा था मुझे, जो बड़े बड़े रिटेल स्टोर होते हैं, आ, मतलब पहले तीन दिन में उनका पूरा खर्चा, सैलरीज, इलेक्ट्रिसिटी, ये सब निकल जाता है, सेल्स। तो उसी तरीके से Binance बहुत बड़ी कंपनी है। ये आज से चार साल पुरानी फिगर बता रहा हूँ, अब तो और फिगर बढ़ गई होगी।
सो, क्या निश्चल या फिर WazirX मतलब पुश कर रहा होगा Binance को कि मतलब यहाँ पे हमारी हेल्प करो?
कुछ करने से क्या होता है, तो beggars are not choosers. So basically पहले आप उसका लीगल लड़ाई लड़ रहे थे, पहले आपने उसको ट्विटर पे उसके फाउंडर को बहुत ज़्यादा आपने उसके साथ आर्ग्यूमेंट किया, लड़ाई लड़ी, फिर लीगल लड़ाई लड़ी, फिर दुनिया भर की उससे लड़ाइयाँ लड़ी। अब उसके पास आप जाओगे तो वो अपनी कंडीशंस पे करेगा ना, कंडीशंस तो उसकी होंगी। आप बेगर्स आर नॉट चूजर्स, तो you are not going to dictate terms to them. So what they will say, you might have to agree to all those terms. और वैसे भी वैसे भी वैसे भी निश्चल शेट्टी के लिए एक एक अच्छी चीज ये होगी कि आप एक प्रोजेक्ट वेब थ्री में बना रहे हो, ठीक है, आपको वेब टू से एग्जिट करना चाहिए। आप एक ही इंडस्ट्री के अंदर एक सेंट्रलाइज सिस्टम और एक डिसेंट्रलाइज सिस्टम बनाने की बात कर रहे हो। पहली बात, ये दोनों चीजें कॉन्ट्राडिक्टरी हो गई। मतलब एक आप बना रहे हो एक्सचेंज और दूसरी तरफ आप बना रहे हो दुनिया का सबसे आ, सबसे स्केलेबल पब्लिक ब्लॉकचेन, जो जिसके अंदर स्पीड का कोई इशू नहीं होगा, सिक्योरिटी का कोई इशू नहीं होगा, और ये ऑटो स्केलेबल होगा, ऑटो स्केल होगा। तो मतलब आप एक बहुत डिसरप्टिव इनोवेटिव आइडिया लेके आए हो। और क्यों लेके आए हो आप? आप इसलिए लेके आए हो क्योंकि उस चेन पे लोग अपने एसेट्स को खुद ओन कर सकें और खुद डिजिटल इकोनॉमी का, डिसेंट्रलाइज इकोनॉमी का पार्ट बन सकें। एक तरफ आप डिसेंट्रलाइजेशन के एडवोकेट बनना चाह रहे हो और दूसरी तरफ आप सेंट्रलाइज एक्सचेंज के भी फाउंडर। आपने क्यों इतनी कॉन्ट्रडिक्शन में पड़े हो? आपको एक चीज से एग्जिट करना चाहिए था। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, ट्विटर के फाउंडर को लग गया कि यार अपनी वो रिमेनिंग जिंदगी बिटकॉइन को डेडिकेट करना चाहता है, जो भी करेगा वो बिटकॉइन से रिलेटेड करेगा। उसने ये पब्लिकली अनाउंस कर दिया। तो उसने पहली चीज क्या करी, वो ट्विटर से निकल गया। उसने कहा यार ट्विटर एक सेंट्रलाइज सिस्टम है, ये चीजें कॉन्ट्राडिक्टोरी हैं, मैं पहले ट्विटर छोड़ देता हूँ। उसने ट्विटर से निकला, बिटकॉइन शुरू कर दिया।
फाइन काशिफ भाई, अब सीजी तो Binance में है नहीं, मतलब एंड आप ये कह रहे हो कि जो सीजी के बिना Binance की जो एग्जिस्टिंग टीम है ना, उसके लिए डिसीजन लेना बड़ा मुश्किल है। फिर Binance अगेन फिर से आती, फिर हेल्प करेगा कैसे एंड क्यों?
सवाल का जवाब मेरे पास नहीं है, लेकिन कोई बहुत अच्छी डील मिल रही होगी तो उसको करने में दिक्कत भी क्या है। उसका, उसको ये पता है कि अगर Binance ने 235 मिलियन यूएस डॉलर का सपोर्ट कर दिया तो कंपनी के पास 235 तो पड़े हैं ना। प्लस होगा क्या, Binance के करते ही जो यूजर इस प्लेटफॉर्म को छोड़ के कहीं और जाते वो और ज्यादा इस प्लेटफॉर्म के साथ जुड़ जाएंगे और नए लोग भी दूसरे प्लेटफॉर्म छोड़ छोड़ के इस प्लेटफॉर्म पे आ जाएंगे। तो जो वो खर्चा आज करेगा वो शायद छः सात महीने एक साल में रिकवर भी कर लेगा। उसको उनकी एक मैथ होती है, तो उनको ही पता है कि इसमें निश्चल शेट्टी भी विन विन, सरकार भी विन विन, Binance भी विन हो गया, कंज्यूमर भी विन हो गया, कितनी सारी विक्ट्रीज हो जाएंगी एक ही शॉट से।
फाइन, लास्ट तो आपकी गट फीलिंग ये कह रही है कि Binance यहाँ पे एंट्री करेगा और हेल्प करेगा।
हाँ क्यों नहीं करेगा, उसका उस मैंने बताया तो उसके इंटरेस्ट की चीज है भाई ये। इंडिया में एंट्री करने का इससे बड़ा गोल्डन मोमेंट नहीं होगा।
सो सीजी कब बाहर आ रहा है?
29 सितंबर।
तो इतना लंबा चल जाएगा ये मैटर?
नहीं, ये नहीं मैं कह रहा हूँ कि ये सारी चीज अब उसी पे अटक गई। ये मैं मतलब मेरा खुद का ओपिनियन है, गलत भी हो सकता है, सही भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, बट मेरी गट फीलिंग कहती है ना कि हम इतने टाइम से इस इंडस्ट्री को ऑब्जर्व कर रहे हैं तो शायद ऐसा हो सकता है।
फाइन, थैंक्स काशिफ भाई फॉर दिस इन्फो। मतलब हम भी यही चाह रहे हैं कि भाई ये मैटर सॉल्व हो, लोगों के फंड्स जो उनको वापस मिले, पूरे के पूरे वापस मिले। अब चाहे WazirX को एक्वायर करके किसी तरह से कोई फंड्स वापस करे या WazirX कैसे भी करे, Binance करे या WazirX करे, लोगों के फंड्स उनके पास वापस जाने चाहिए। एंड होप कि Binance इसमें WazirX की हेल्प करे। एंड हेल्प भी क्या, Binance को फ़ायदा दिखेगा तो भाई वो उसमें करेगा भी, हेल्प भी करेगा। एंड कोई अगेन कमेंट सेक्शन में जो भी क्वेश्चन अगर आपके पास रहे, जो भी लगे आपको, तो वो लिख के भेजना। आज इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं कल आपसे। Take care, thank you.